नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको कुछ वीडियो से, लास्ट वीडियो से बता रहा हूं कि कुंडली में कुछ योग बनते हैं जिनको हम देख नहीं पाते और बहुत नॉर्मली बन जाते हैं वो योग, लेकिन हम समझ नहीं पाते और इसलिए प्रेडिक्शन ठीक नहीं हो पाती। तो कुंडली की प्रेडिक्शन ठीक हो, एक्यूरेट हो, ऑथेंटिक हो, तो उसके लिए जरूरी है कि कुंडली में कौन से योग बन रहे हैं जो नॉर्मली बनते हैं, तो कैसे उनके बारे में हम देखें, उनको कैसे देखें। तो पीछे मैंने आपको धन योग के बारे में बताया था कि धन योग कैसे देखा जाता है कुंडली के अंदर। अब धन ना होने का योग कैसे देखा जाता है। कई आ, लोगों की शिकायत होती है कि उन पे धन नहीं है, धन रुकता नहीं है, धन आता है तो चला जाता है। वो कौन से ऐसे योग होते हैं जिसमें धन नहीं रुक पाता, जमा नहीं हो पाता धन। निर्धन योग से ये मत अर्थ समझिए कि निर्धनता हो गई, कोई दरिद्रता हो गई, ऐसा नहीं है। ये शास्त्रों में इस तरह का वर्ड इस्तेमाल किया हुआ है, लेकिन इसका मतलब यही है कि कुछ लोगों पे धन तो बहुत आता है, पैसा बहुत कमाते हैं, लेकिन रुक नहीं पाता, खर्चा हो जाता है। तो इस तरह का योग जो होते हैं वो वो योग कैसे होते हैं जिसमें धन नहीं रुक पाता और पैसा जमा नहीं हो पाता। तो इसमें कहा गया है कि यदि पहले, चौथे और नवे घर का मालिक, पहले घर का मालिक, चौथे घर का मालिक और नवे घर का मालिक, नवा घर जो है वो भाग्य का घर है, चौथा घर सुख का घर है, पहला घर तो स्वयं का अपना होता है। तो पहले घर का मालिक, चौथे घर का स्वामी और नवम घर का स्वामी यदि आठवें में बैठा हो तो ऐसा इंसान को संघर्ष करना पड़ता है और उसके पास पैसा रुक नहीं पाता। अगर पहले लगन का स्वामी यानी लग्नेश, चतुर्थेश और नवमेश ये आठवें घर में बैठे हों तो ऐसे में पैसा रुक नहीं पाता। दूसरे घर का स्वामी बारहवें में हो और बारहवें घर का स्वामी दूसरे में हो, ये भी हो सकता है। एक नियम यह भी है कि दूसरे घर का स्वामी बारहवें भाव में बैठा हो और बारहवें घर का स्वामी दूसरे भाव में हो, यानी दूसरे घर का स्वामी धन चला गया व्यय भाव में और व्यय चला गया धन भाव में, तो हानि हो गई। तो ऐसे में भी पैसा नहीं रुक पाता, धन की हानि हो जाएगी। किसी तरह से भी आप लगा लीजिए। दूसरे का स्वामी बारहवें में हो और बारहवें का स्वामी लगन में हो, दूसरे का स्वामी यानी धन भाव का स्वामी बारहवें में चला गया तो धन हानि तो वैसे ही हो गई, ऊपर से बारहवें का स्वामी लगन में चला गया और उनको मारक ग्रह देख रहा है तो और भी ज्यादा धन हानि होती है। मारक ग्रह मतलब दूसरे और सातवें घर का स्वामी जो होते हैं मारक ग्रह होते हैं, उन्हें मारक ग्रह कहा जाता है। तो दूसरे का स्वामी बारहवें भाव में जाए तो धन हानि होती है, और बारहवें का स्वामी लगन में हो और उनको मारक ग्रह देखता हो तो और भी धन हानि होती है।
पांचवें घर पांचवें घर का मालिक छठे घर में हो, पांचवें घर का मालिक छठे हो और नवे का मालिक अष्टम में हो, इन दोनों को मारक ग्रह देखते हो तो धन हानि निश्चित है। पांचवें घर का मालिक छठे भाव में चला जाए, पांचवें घर का मालिक संतान भाव का मालिक जो होता है संत स्वामी, वो छठे भाव में हो और नौवें का घर का मालिक अष्टम भाव में आ जाए, भाग्येश अष्टम में आ जाए, इन दोनों को मारक ग्रह देखते हो तो निश्चित रूप से धन हानि होती है। अब मैं आपको बताऊंगा विद्या विचार, कि विद्या के बारे में कैसे विचार करना है आपको। बहुत सिंपल है, इसके भी कुछ नियम है। अगर चौथे भाव में शुक्र हो तो ऐसा आदमी गायन विद्या में बहुत विशारद होता है, बहुत प्रसिद्ध होता है, गायन विद्या में निपुण होता है ऐसा मनुष्य जिसके चौथे भाव में शुक्र हो। यदि चौथे भाव में बुध हो तो आप समझ जाइए कि आप एक बहुत अच्छे ज्योतिष बन सकते हैं। यदि पांचवें घर में सूर्य हो और पांचवें घर में राहु बुध हो तो ऐसा जातक भी ज्योतिष में निपुण बन सकता है या ऐसा डॉक्टर बन सकता है जो जहर की चिकित्सा करने वाला होता है। यदि पांचवें घर में सूर्य हो और पांचवें घर में राहु बुध हो, यानी पांचवें घर में सूर्य राहु बुध हो, तो ऐसा जातक भी निपुण ज्योतिष बन सकता है और विष की चिकित्सा करने वाला चतुर्वैद्य होता है। और नियम है, यदि दूसरे घर में सूर्य और बुध हो तो ज्योतिष विद्या विशारद हो। दूसरे घर में अगर सूर्य और बुध मिल जाए तो भी ज्योतिष विद्या में विशारद होता है। यदि इन दोनों ग्रहों को शनि देखता हो, गणित शास्त्र में प्रवीण होता है। यदि सूर्य बुध को शनि देखता हो तो ऐसा इंसान गणित शास्त्र में प्रवीण होता है। यदि दूसरे घर में सूर्य और मंगल हो तो ऐसा इंसान तर्क शास्त्र में विशारद होता है। तर्क मीन्स लॉजिकल बातें करने वाला होता है, बहुत ज्यादा लॉजिक की बातें करता है, उसको लॉजिक में कोई हरा नहीं सकता। तो दूसरे घर में सूर्य मंगल हो तो तर्क शास्त्र में विशारद हो। यदि पांचवें घर में सूर्य बुध शनि हो, यदि पांचवें घर में सूर्य बुध शनि हो, ऊपर तो बताया था सूर्य बुध और राहु का हमने बताया था पांचवें घर में, और यहाँ सूर्य बुध शनि हो तो वेदांत शास्त्र का अच्छा ज्ञाता हो, तो वेदों का ज्ञाता होता है ऐसा इंसान। आप देखिए पांचवें घर में सूर्य बुध शनि बैठे तो आपने कहा तीन पाप ग्रह बैठ गए पांचवें घर में, तो संतान की तो हानि करेंगे, इसमें तो कोई दो राय वाली बात नहीं है। सूर्य भी सेपरेटिव ग्रह है, शनि भी सेपरेटिव ग्रह है, कंसीव नहीं होने देगा ठीक से, संतान की तो लिए तो समस्या है, बट वेदांत शास्त्र का बहुत अच्छा ज्ञाता होगा, ये बात पक्की है। यदि सूर्य और बुध एक साथ किसी केंद्र, त्रिकोण या लाभ भाव में हो, सूर्य और बुध एक साथ बैठे हों और किसी भी केंद्र भाव में हो, त्रिकोण भाव में हो या लाभ भाव में हो। केंद्र भाव कौन कौन से होते हैं हमारे? पहला, चौथा, सातवां और दसवां, और त्रिकोण भाव पांचवां और नवां, और लाभ भाव ग्यारहवां। तो यदि सूर्य और बुध एक साथ किसी केंद्र, त्रिकोण या लाभ भाव में बैठे हों तो ऐसा मनुष्य गणित शास्त्र में प्रवीण होता है। गणित का बहुत नॉलेज होती है उसको, मैथमेटिक्स की बहुत नॉलेज होती है।
यदि दूसरे घर में शुक्र हो तो ऐसा व्यक्ति काव्य प्रेमी होता है या कवि होता है, बहुत अच्छा पोएट पोएट होता है वो। यही दूसरे घर में शुक्र हो तो लगा लीजिए कि वो इंसान बहुत अच्छा पोएट बनेगा, बड़ा अच्छा कवि बनेगा। यदि राहु पंचम में हो, देखिए हर ग्रह के कुछ ना कुछ फायदे और कुछ ना कुछ नुकसान है। किसी घर में पाप ग्रहों का बैठना नुकसान भी है और पाप ग्रहों का बैठना फायदेमंद भी है। जैसे पीछे दिखाया था, श्लोक में पढ़ाया था कि सूर्य, बुध और शनि बैठे हों तो ऐसा आदमी वेदांत शास्त्र में विज्ञाता होता है, वेदांत शास्त्र जानने वाला होता है, लेकिन वो संतान के लिए हानिकारक है, हायर एजुकेशन के लिए थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है या बीच में व्यवधान डाल सकता है उसके अंदर। तो यही है कि यदि राहु पंचम में हो तो गूढ़ भाव जानने वाला हो, ऐसा आदमी गूढ़ भाव जानने वाला होता है और ऐसी विद्याओं में पारंगत होता है जो बहुत कठिन हो, यानी इतनी कठिन कि साधारणतया उनका अर्थ समझ में ना आता हो। यदि राहु पंचम में हो तो ऐसा आदमी बहुत ही गूढ़ भाव जानने वाला होता है और ऐसी विद्याओं में पारंगत होता है जो बहुत ही कठिन होती हैं, जो नॉर्मली इंसान के समझ में नहीं आती। चौथे घर में राहु हो तो माता की दीर्घायु होती है। चौथा घर माता का होता है, ये हम जानते हैं। अगर राहु वहां बैठा हो तो दीर्घायु होती है माता की। दूसरे घर में बृहस्पति हो तो जातक वेद और वेदांत का अच्छा ज्ञाता हो। यदि कर्क या धनु या मीन का बृहस्पति हो तो अवश्य ही ऐसा होता है। ऐसे जातक का उसकी विद्वता के कारण सभा और सोसाइटी में अच्छा आदर होता है। अगर दूसरे घर में बृहस्पति हो तो जातक वेद और वेदांत ज्ञाता हो। दूसरे घर की बहुत इंपॉर्टेंस है। दूसरे घर में शुक्र हो तो बहुत बढ़िया पोएट बनता है। यही दूसरे घर का स्वामी और बृहस्पति केंद्र या कोण में हो, दूसरे घर का स्वामी यानी सेकंड भाव का लॉर्ड और बृहस्पति दोनों मिलके केंद्र या कोण में हो, केंद्र कोण मीन्स के पहले, चौथे, सातवें, दसवें या पांचवें, नवे भाव में हो तो जातक विविध विद्याओं में विद्वान होता है। दूसरे घर में मंगल हो तो हमने बताया कि जातक तर्कशास्त्र का पंडित होता है। अगर वहां मंगल के साथ साथ चंद्रमा भी हो जाए तो जातक बहुत गहन सूत्रों को जानने वाला होता है। यदि दूसरे घर में शनि हो तो जातक थोड़ा उसकी भाषा जो होती है, उसकी वाणी जो होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती और वो थोड़ा दुष्ट टाइप का होता है, मतलब वो ध्यान रखने वाली बात इसके अंदर होती है। तो ये था विद्या भाव तक का हमने विचार। आगे वाली वीडियो में हम वाणी के बारे में बताएंगे आपको। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम एडवांस astrology, रेमेडीज और प्रोफेशन, इन सब की क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जो लोग जिस भी क्लास में इंटरेस्टेड हैं वो अपना नाम नाम जो है पंजीकृत करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।